Hello friends, welcome to A24 Knowledge a official YouTube channel. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे भारतीय सेना इंडियन आर्मी की न्यू रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन के बारे में, इसकी एलिजिबिलिटी कंडीशंस के बारे में और इसके सिलेक्शन प्रोसेस के बारे में। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर जो ये नोटिफिकेशन है इंडियन आर्मी में, ये फ्रेंड्स आपके यहाँ पर जारी की गई है army ASC centre south group C recruitment 2024 के लिए, जिसके लिए फ्रेंड्स आप ऑनलाइन आवेदन यहाँ पर कर सकते हैं। इस वैकेंसी या नोटिफिकेशन से रिलेटेड जानकारी आपको मिल जाएगी वीडियो डिस्क्रिप्शन में जॉबरास्ता डॉट कॉम पर, जहां पर जाकर आप इसकी डिटेल्स को चेकआउट कर सकते हैं। अगर आप एप्लीकेबल हैं, एलिजिबल हैं, अप्लाई करना चाहते हैं तो आप इसमें ऑनलाइन अप्लाई कर पाएंगे। बात करेंगे इसके डिटेल नोटिफिकेशन के बारे में। और इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब करें, शेयर करें, लाइक करें, जिससे आपको आने वाली सारी अपडेट्स मिल सके। तो यहाँ पर देखिए, ये इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन है government of India, ministry of defence, ASC centre south to ATC में, जहाँ पर फ्रेंड्स आपको कुछ जानकारी यहाँ पर दी गई है। सबसे पहले फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए बात करते हैं कि एप्लीकेशन फॉर्म इनवाइट किए गए हैं फॉलोइंग पोस्ट के लिए, सिटीजन ऑफ इंडिया के लिए, जिसमें फ्रेंड्स आप यहाँ पर ऑफलाइन अप्लाई कर सकते हैं। प्लेन पेपर पर ड्यूली टाइप किया हुआ या फ्रेंड्स आपके हैंड रिटन किया हुआ आपको प्रिस्क्राइब्ड फॉर्मेट में जो फॉर्म है वो आपको अप्लाई करना है। सेल्फ एड्रेस रजिस्टर एनवलप आपको सेंड करना है। साथ में फ्रेंड्स अप्रोप्रिएट पोस्टल स्टाम्प आपको लगाना होगा। आपके जो भी डॉक्यूमेंट है वो सेल्फ अटेस्टेड होने चाहिए और दिए गए इस एड्रेस पर, इस एड्रेस पर फ्रेंड्स आपको इसे यहाँ पर देखिए सेंड करना है। अब यहाँ पर फ्रेंड्स बात करते हैं वैकेंसीज की। तो यहाँ पर फ्रेंड्स नीचे देखिए ASC Centre South में देखिए कुक की जो वैकेंसी है, इसमें आपकी टोटल तीन वैकेंसीज है। Civilian catering instructor male candidate के लिए तीन वैकेंसी है। एमटीएस चौकीदार मेल कैंडिडेट के लिए दो वैकेंसी है। ट्रेड्समैन मेट लेबर के लिए मेल कैंडिडेट आठ वैकेंसीज हैं। Vehicle mechanic only for male candidate के लिए एक वैकेंसी है। Civilian motor driver male candidate के लिए नौ वैकेंसीज हैं। क्लीनर मेल कैंडिडेट के लिए चार वैकेंसीज हैं। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए जो लीडिंग फायरमैन है उसके लिए आपकी एक वैकेंसी है। फायरमैन के लिए तीस वैकेंसीज हैं। फायर इंजन ड्राइवर के लिए आपकी दस वैकेंसीज हैं। तो टोटल यहाँ पर जो है इकहत्तर वैकेंसीज, मतलब इकहत्तर वैकेंसीज आपकी यहाँ पर जारी की गई है, जिनके लिए आपको ऑफलाइन अप्लाई यहाँ पर करना होगा। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए जो वैकेंसीज हैं वो आपको स्टेशन के नेम आपको मिल जाते हैं, जैसे न्यू दिल्ली, पुणे, बेंगलोर, गंगटोक, लेबोंग, या फ्रेंड्स आपका दिल्ली, गंगटोक, लखनऊ, नारंगी, अंबाला, जोधपुर, जैसलमेर। आप यहाँ स्टेशन के नेम देख सकते हैं, किस पोस्ट के लिए कितनी वैकेंसी उस स्टेशन पर है, वो जानकारी आपको यहाँ पर देखने को मिल जाती है। अब बात करते हैं इसके एजुकेशन क्राइटेरिया की। तो सबसे पहले फ्रेंड्स जो वैकेंसी है वो है आपके कुक की वैकेंसी। तो मैट्रिकुलेशन पास आउट होना ज़रूरी है, नॉलेज ऑफ इंडियन कुकिंग और इस ट्रेड में प्रोफेंसी होनी चाहिए। नीचे है डिजायबल, अगर आपके पास एक साल का एक्सपीरियंस है तो आपको बेनिफिट मिल जाएगा, नहीं भी है तो भी आप इसमें आवेदन कर सकते हैं। सिविलियन कैटरिंग इंस्ट्रक्टर के लिए मैट्रिकुलेशन पास आउट होना, साथ में डिप्लोमा या सर्टिफिकेट आपके पास कैटरिंग में और डिजायबल में एक साल का एक्सपीरियंस, अगर एक्सपीरियंस नहीं भी है तो भी आप इसमें आवेदन कर सकते हैं।
एमटीएस चौकीदार के लिए भी फ्रेंड्स मैट्रिकुलेशन और साथ में इस प्रोफेंसी की ट्रेड जो है उसमें आपकी प्रोफेंसी आपकी यहाँ पर होनी चाहिए। इसके बाद फ्रेंड्स नेक्स्ट वैकेंसी जो है वो है आपके ट्रेड्समैन मेट की। तो मैट्रिकुलेशन साथ में इस ट्रेड में प्रोफेंसी ज़रूरी है। व्हीकल मैकेनिक के लिए दसवीं क्लास पास आउट होना, साथ में capable of reading number and names of tool and vehicle both in English and Hindi आपको आना चाहिए और एक साल का एक्सपीरियंस यहाँ पर मैंडेटरी है, तो ये आपके पास होना ज़रूरी है। इसके बाद फ्रेंड्स नेक्स्ट पोस्ट जो है वो है सिविलियन मोटर ड्राइवर की। यहाँ पर देखिए मैट्रिकुलेशन मांगा है, साथ में वैलिड ड्राइविंग लाइसेंस मांगा है heavy and light motor vehicle का, साथ में दो साल का एक्सपीरियंस आपसे मांगा है ड्राइविंग मोटर व्हीकल के लिए। मैट्रिकुलेशन सर्टिफिकेट और प्रोफेंसी आपकी क्लीनिंग में होनी चाहिए क्लीनर पोस्ट के लिए अगर आप इसमें आवेदन यहाँ पर करना चाहते हैं तो। इसके बाद फ्रेंड्स फायर इंजन ड्राइवर के लिए मैट्रिकुलेशन मांगा है, प्रोफेंसी मांगी है, कम से कम तीन साल का एक्सपीरियंस मांगा है और इसके अलावा आपको फ्रेंड्स यहाँ पर जो रेपुटेड इंस्टीट्यूट है वहाँ से आपने फायरमैन का कोर्स किया है, आप इसमें आवेदन कर सकते हैं। फायरमैन पोस्ट के लिए फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए मैट्रिकुलेशन, आपको फ्रेंड्स जो फायरमैन के जो जो आपके यहाँ पर इक्विपमेंट होते हैं उनको मेंटेन करना, उनका यूज़ करना आना चाहिए, उनसे फैमिलियर होना ज़रूरी है, उनका मेंटेनेंस करना आना चाहिए first aid fire fighting appliance का। इसके अलावा फ्रेंड्स एलिमेंट्री प्रिंसिपल जो है फायर फाइटिंग मेथड के वो आपको यहाँ पर आने चाहिए आवेदन करने के लिए। यही क्राइटेरिया फ्रेंड्स लीडिंग फायरमैन का रहेगा। तो फ्रेंड्स टेंथ साथ में फ्रेंड्स फायरमैन से रिलेटेड जो भी नॉलेज आपको होनी चाहिए वो आपके पास है तो ही आप इसमें आवेदन कर सकते हैं। इसके बाद है ट्रेड्समैन मेट के लिए आपका physical standard and endurance test क्या रहेगा। तो 1.6 किलोमीटर की रनिंग है, 6 मिनट में आपको कंप्लीट करनी है और कैरिंग करना है आपको एक वेट 50 किलोग्राम का, डिस्टेंस 200 मीटर की और 100 सेकंड का टाइम आपको मिलेगा। एक्स सर्विसमैन के लिए जो फ्रेंड्स यहाँ पर क्राइटेरिया है उसमें आपको छूट मिल जाती है। फायर इंजन ड्राइवर के लिए फ्रेंड्स जो आपकी हाइट है विदाउट शूज़ वो 165 सेंटीमीटर होनी चाहिए और अगर आप एसटी कैंडिडेट हैं तो 2.5 सेंटीमीटर की आपको छूट मिल जाएगी। चेस्ट जो है वो eighty point, eighty one point five से 85 सेंटीमीटर, वेट 50 किलोग्राम मिनिमम आपका होना चाहिए। इसमें देखिए आपको एक मैन लिफ्ट करना होगा जिसका वजन होगा 65.5 किलोग्राम, एक सौ तिरासी मीटर तक छियानवे सेकंड में आपको कंप्लीट करना है। 2.7 मीटर की वाइड डिच आपको करनी होगी और 3 मीटर की क्लाइंबिंग आपको वर्टिकल रोप पे करनी होगी। यही सेम क्राइटेरिया आपका लीडिंग फायरमैन पोस्ट के लिए रहता है। ये फ्रेंड्स आपका फिजिकल एंड्योरेंस टेस्ट रहेगा। एज लिमिट 18 से 25 साल है और सिविलियन मोटर ड्राइवर के लिए 18 से 27 साल है। अगर आप रिजर्व कैंडिडेट हैं तो आपको अपर एज में छूट मिल जाएगी। इसमें आपके पास रिसेंट पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ होनी चाहिए जो कि फ्रेंड्स आपको आपके एप्लीकेशन फॉर्म के साथ भी एक्स्ट्रा फोटो सेंड करनी है। क्रूशल डेट, लास्ट डेट आपकी रहने वाली है। अब लास्ट डेट क्या है तो फ्रेंड्स ये रहेगी 21 दिन, जो कि एडवर्टाइजमेंट न्यूज़पेपर जो होता है, रोजगार न्यूज़पेपर है, समाचार है, उसमें जब भी आपका ये अपडेट आता है उसके 21 डेज तक आप इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं।
इसके बाद फ्रेंड्स स्कीम ऑफ एग्जाम आपको दिया गया है, तो सिलेक्शन जो आपका होगा इसमें फ्रेंड्स सबसे पहले आपका देखिए एग्जाम होगा जो कि चार सेक्शन में है। General intelligence and reasoning 25 question 25 marks, general awareness के 50 क्वेश्चन 50 मार्क्स, जनरल इंग्लिश के 50 क्वेश्चन 50 मार्क्स और न्यूमेरिकल एप्टीट्यूड के 25 क्वेश्चन 25 मार्क्स। तो ओवरऑल जो आपको समय मिलेगा वो दो घंटे का मिलेगा। 0.25 मार्क्स की नेगेटिव मार्किंग है। इंग्लिश एंड हिंदी दोनों ही लैंग्वेज में क्वेश्चन पेपर आपको अवेलेबल रहेगा। इसके बाद सिलेबस आपको दिया गया है, तो जनरल इंटेलिजेंस एंड रीजनिंग के लिए आपको यहाँ पर टॉपिक दिए गए हैं, तो आप इन टॉपिक में से ही आप यहाँ पर जो है तैयारी करेंगे। जनरल अवेयरनेस के टॉपिक आपको मिल जाते हैं जिसमें आपके sports, history, culture, geography, general polity, economic science, Indian constitution, scientific research से रिलेटेड क्वेश्चंस आपके होंगे। इंग्लिश में मैट्रिकुलेशन स्टैंडर्ड का रहेगा, English language, vocabulary, grammar, sentence structure, synonyms, antonyms और उसके यूजेस से रिलेटेड क्वेश्चंस होंगे। न्यूमेरिकल एप्टीट्यूड में फ्रेंड्स आपके whole numbers, decimal, fraction and relationship between numbers, fundamental arithmetical operation, percentage, ratio and proportion, average, profit and loss, discount, table and graph, mensuration, time and distance से रिलेटेड क्वेश्चंस आपके यहाँ पर होंगे। तो आप डिटेल सिलेबस को भी चेक कर सकते हैं इस नोटिफिकेशन में। अब आपको ये फॉर्म फिल करना है ऑफलाइन। अब आपका जो मेन एनवेलप होगा उस पर आपको लिखना होगा application for the post of, किस पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हैं। इसके बाद आपकी परसेंटेज 50% से कम है या उसके इक्वल है तो लाल इंक की शाही से आप लिखेंगे, इक्यावन से 60% है तो ब्लू पेन से और इकसठ परसेंट से अबव है तो ब्लैक पेन से आपको मेंशन करना होगा आपकी परसेंटेज को। इसके अलावा फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए जो एज प्रूफ है उसमें आप सर्टिफिकेट को सेंड करेंगे, टेंथ का मार्कशीट आप सेंड कर सकते हैं। इसके बाद आपको फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए जो फॉर्म है वो बाई पोस्ट आपको सेंड करना है। लास्ट डेट 21 डेज रहेगी। तो एम्प्लॉयमेंट न्यूज़पेपर में रोजगार समाचार में जब भी इसका अपडेट आएगा मैं आपको प्रोवाइड इसकी जानकारी कर दूंगा। अब यहाँ पर देखिए प्रैक्टिकल टेस्ट, रिटन टेस्ट जो भी आपका होगा ये बेंगलोर कर्नाटका में आपका कंडक्ट होने वाला है। ये चीज़ आपको यहाँ पर क्लियर होनी चाहिए। और जो आपको डॉक्यूमेंट अटैच करने हैं आपके एप्लीकेशन फॉर्म के साथ जो कि सेल्फ अटेस्टेड होने चाहिए उसकी लिस्ट आपको यहाँ पर देखने को मिल जाती है। तो यहाँ पर फ्रेंड्स जो ये ऑफिशियल नोटिफिकेशन है ये आपका जारी हो गया है। जैसे ही ये एम्प्लॉयमेंट न्यूज़पेपर में रोजगार समाचार में जारी होगा उसकी भी अपडेट आपको प्रोवाइड कर दी जाएगी। तब तक के लिए फ्रेंड्स आप इस नोटिफिकेशन को रीड आउट कर सकते हैं। लिंक मैंने वीडियो डिस्क्रिप्शन में जॉबरास्ता डॉट कॉम पर दे दिया है। अगर आपको हमारी अपडेट पसंद आई है तो लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर जरूर कीजिए। बाकी की जानकारी के लिए ऐसे ही बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए हमारा YouTube channel. Thanks for watching.